Hello friends, welcome to our channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हमारी N T A U G C NET paper 1 2021 से रिलेटेड जो Mock TEST SERIES है उसके Mock TEST 68 के बारे में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं ICT से रिलेटेड 15 MCQs, जहां पर आप वीडियो का फॉर्मेट आप सभी जानते ही हैं। तो हम डायरेक्ट अपने फर्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, जहां पर आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, which of the following is not a protocol for email, यानी कि निम्नलिखित में से कौन ईमेल के लिए प्रोटोकॉल नहीं है। फ्रेंड्स, ऑप्शंस आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं और इसी वीडियो के नीचे कमेंट करके हमें 10 सेकंड के अंदर करेक्ट आंसर बता सकते हैं। इनमें से प्रोटोकॉल नहीं है ईमेल के लिए, वो है ऑप्शन सी ICMP, यानी कि इंटरनेट कंट्रोल मैसेज प्रोटोकॉल। ये प्रोटोकॉल नहीं है ईमेल के लिए। ईमेल प्रोटोकॉल्स क्या होते हैं? सेट ऑफ रूल्स होते हैं जो हेल्प करते हैं क्लाइंट की प्रॉपरली ट्रांसमिट करने में इंफॉर्मेशन को मेल सर्वर को या फिर मेल सर्वर से। इसके अलावा टाइप्स ऑफ ईमेल प्रोटोकॉल कौन-कौन से हैं? नंबर 1 है SMTP, यानी कि simple mail transfer protocol. Second पर है POP3 यानी कि पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल, और थर्ड पर है IMAP यानी कि इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल। ये टाइप्स हैं किसके? ईमेल प्रोटोकॉल्स के। इसके बाद हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Question number second, the address of a website is also known as dash, यानी कि जो एड्रेस है वेबसाइट का उसे और किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन बी URL के नाम से उसे जाना जाता है, और URL stands for uniform resource locator. इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड है, अ लोकल और restricted communications network created for private network is known as dash, यानी कि निजी नेटवर्क के लिए बनाया गया एक स्थानीय या प्रतिबंधित संचार नेटवर्क डैश के रूप में जाना जाता है। एक लोकल और रेस्ट्रिक्टेड कम्युनिकेशंस नेटवर्क क्रिएट किया गया है किसके लिए? प्राइवेट नेटवर्क के लिए, और उसे किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन डी इंटरनेट के रूप में उसे जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, what does D stands for in D H T M L?
डी स्टैंड करता है डी एच टी एम एल में, ऑप्शन बी डायनेमिक के रूप में। सो डी एच टी एम एल का फुल फॉर्म क्या हुआ है? Dynamic hyper text markup language. जहाँ पर डायनेमिक एच टी एम एल क्या है, ये एक मार्कअप या फिर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है। डी एच टी एम एल का यूज़ किया जाता है क्रिएट करने के लिए इंटरैक्टिव और एनिमेटेड वेब पेजेस के लिए। इनको क्रिएट करने के लिए डी एच टी एम एल का यूज़ किया जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, dash is a place where all the outgoing email messages are temporarily stored until it is not fully sent. इनमें से वो प्लेस है ऑप्शन डी आउटबॉक्स। आउटबॉक्स वो प्लेस है जहां पर जो आउटगोइंग ईमेल है, मैसेजेस, उन्हें टेम्परेरीली बेसिस पर स्टोर किया जाता है जब तक वो पूरी तरह से सेंट नहीं हो जाते हैं, यानी कि पूरी तरह से भेजे नहीं जाते हैं, तब तक वो ईमेल मैसेजेस टेम्परेरीली कहाँ पर स्टोर रहते हैं? ऑप्शन डी आउटबॉक्स में। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, dash is when a hacker directs an internet user to a fake website instead of a legitimate one. यानी कि डैश तब होता है जब कोई हैकर वैध के बजाय किसी इंटरनेट उपयोगकर्ता को नकली वेबसाइट पर भेजता है। इनमें से वो है ऑप्शन सी फार्मिंग। ये कब होता है? जब एक हैकर क्या करता है, एक इंटरनेट यूज़र को भेजता है फेक वेबसाइट पर इंस्टेड ऑफ लेजिटिमेट वन, यानी कि एक वैध के बजाय किसी इंटरनेट उपयोगकर्ता को नकली वेबसाइट पर भेजता है, तो वो क्या होगा? फार्मिंग। सो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है option C. Question number seven है, which of the following term means to restart a PC. यानी कि निम्नलिखित में से किस शब्द का अर्थ पर्सनल कंप्यूटर को पुनरारंभ करना है? इनमें से वो टर्म है ऑप्शन बी बाउंस। बाउंस वो टर्म है जिसका क्या मतलब है? रीस्टार्ट करना है पर्सनल कंप्यूटर को। क्वेश्चन नंबर एट है, D K I M is used for authentication in dash. यानी कि डी के आई एम का उपयोग डैश में प्रमाणीकरण के लिए किया जाता है।
DKIM का यूज़ किया जाता है ऑथेंटिकेशन के लिए, किसमें? ऑप्शन बी, यानी कि इनमें से ऑप्शन बी ईमेल्स में। सबसे पहले DKIM stands for domain keys identified mail, in short DKIM। ये क्या है? एक टेक्निकल स्टैंडर्ड है जो हेल्प करता है प्रोटेक्ट करने में ईमेल सेंडर्स को और रेसिपिएंट्स को। किससे हेल्प करता है प्रोटेक्ट करने में? स्पैम से, स्पूफिंग से, या फिर जो फिशिंग होती है उससे हेल्प करता है प्रोटेक्ट करने में। और फ्रेंड्स, ये जो टर्म्स हैं स्पूफिंग, फिशिंग, इनको ऑलरेडी हम अपनी प्रीवियस वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 9 है DDR4 is an example of. DDR4 ये किसका एग्जाम्पल है? इनमें से ऑप्शन बी रैम का। इसके अलावा कुछ और भी रैम के एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि उनमें शामिल है डी रैम। डी रैम का फुल फॉर्म क्या है? Dynamic random access memory. Then S D RAM यानी कि synchronous dynamic RAM. DIMM, DIMM का फुल फॉर्म क्या है? Dual in line memory module. और एस ओ डिम का फुल फॉर्म क्या है? Small outline dual in line memory module. So ये फुल फॉर्म है किसका? एस ओ डिम का, जो कि किसका एग्जाम्पल है? रैम का एग्जाम्पल है। देन इसके बाद नेक्स्ट एग्जाम्पल है रैम का, जैसे कि V RAM. V RAM stands for video RAM. और इसके अलावा डी डी आर थ्री यानी कि डबल डाटा रेट 3 और G D D R five graphics double data rate. ये कुछ इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म्स हैं रैम की। देन इसके बाद क्वेश्चन नंबर 10 है, a dash is a temporary storage area built into a CPU, यानी कि डैश एक सीपीयू में निर्मित एक अस्थायी भंडारण क्षेत्र है। इनमें से वो टेम्परेरी स्टोरेज एरिया है जो बिल्ट किया गया है सीपीयू में, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट में। ऑप्शन बी रजिस्टर। रजिस्टर क्या है? टेम्परेरी स्टोरेज मेमोरी है जिसे बिल्ट किया गया है प्रोसेसर में, इन शॉर्ट सीपीयू में। इसके अलावा रजिस्टर जो कि फास्ट कंप्यूटर मेमोरी है जिसका यूज़ किया जाता है स्टोर करने के लिए डाटा को या फिर इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूशन में। क्वेश्चन नंबर 11 में आपको बताना है the information about a particular person that exist on the internet as a result of their online activity is known as dash, यानी कि किसी विशेष व्यक्ति के बारे में जानकारी जो उनकी ऑनलाइन गतिविधि के परिणाम स्वरूप इंटरनेट पर मौजूद है को डैश के रूप में जाना जाता है।
इंफॉर्मेशन किसके बारे में? किसी पर्टिकुलर पर्सन के बारे में जो मौजूद है इंटरनेट पर और किस वजह से मौजूद है, उसकी ऑनलाइन एक्टिविटी की वजह से। तो इसे किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन डी डिजिटल फुटप्रिंट के नाम से इसे जाना जाता है। डिजिटल फुटप्रिंट वो डाटा है जिसे क्रिएट किया गया है इंटरनेट का यूज़ करते टाइम, जिसमें शामिल है जैसे कि जो वेबसाइट्स जिन पर आप विज़िट करते हैं, ईमेल्स जो आप भेजते हैं, इंफॉर्मेशन जो आप सबमिट करते हैं ऑनलाइन सर्विसेज के लिए, ये सभी डाटा क्या है? डिजिटल फुटप्रिंट। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, S Q L is related to. S Q L related है किससे? ऑप्शन सी डेटाबेस से। एस क्यू एल सबसे पहले stands for structured query language, जहां पर स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज एक स्टैंडर्ड डेटाबेस लैंग्वेज है। सो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हुआ option C database. Question number thirteen है, dash is the process of diagnosing the source of a problem, यानी कि डैश एक समस्या के स्रोत का निदान करने की प्रक्रिया है। इनमें से वो प्रोसेस है, वो प्रक्रिया है option B troubleshooting. Computer troubleshooting क्या है? एसेंशियल है, ज़रूरी है किसके लिए? फिक्स करने के लिए टेक्निकल इश्यूज को। सो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है option B troubleshooting. Question number fourteen में आपको बताना है dash stores recently used information so that it can be quickly accessed at a later time. इनमें से ऑप्शन बी कैशे क्या करता है? स्टोर करता है, जो रिसेंटली जिस इंफॉर्मेशन का यूज़ किया गया है उसे स्टोर करता है कैशे। सो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी कैशे। और इस इंफॉर्मेशन तक आप बाद में यानी कि क्विकली एक्सेस कर सकते हैं। जब भी आप यूज़ करते हैं ब्राउज़र को जैसे कि क्रोम, तो वो क्या करता है? सेव कर लेता है कुछ इन्फॉर्मेशन आपकी वेबसाइट से।
किसमें? कैशे में या फिर कुकीज़ में। इसके अलावा इंटरनेट ब्राउज़र्स के साथ जो कैशे मेमोरी है वो टेम्परेरी स्टोरेज एरिया है जहाँ पर वेबसाइट का डाटा स्टोर होता है। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15 में आपको बताना है dash refers to how much data can be transferred from one location to another in a given amount of time. यानी कि डैश यह निर्दिष्ट करता है कि दिए गए समय में कितना डाटा एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित किया जा सकता है। इनमें से वो रेफर करता है ऑप्शन ए थ्रूपुट रेफर करता है कि कितना डाटा ट्रांसफ़र किया जा सकता है एक लोकेशन से अनदर लोकेशन पर एक दिए गए समय में। So option A throughput is a correct answer. तो फ्रेंड्स ये थी हमारी आज की वीडियो। आप हमें इसी वीडियो के नीचे कमेंट करके बता सकते हैं कि आपने टोटल क्वेश्चंस यानी कि 15 क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चंस को करेक्ट मार्क किया। नेक्स्ट वीडियो आपको जल्दी चैनल पर मिल जाएगी। So thank you friends for watching this video.